Hare Krishna. हम बहुत सारे प्रश्न सोचते हैं, करते हैं, लेकिन एक प्रश्न हम बहुत रेयरली कभी करते होंगे, मैं कौन हूँ? हम बहुत सारी वस्तुओं के बारे में, बहुत सारे कार्यों के बारे में बारे में जानना चाहते हैं, लेकिन क्या कभी हम ये सोचते हैं कि मैं कौन हूँ? ये जानना बहुत ज़रूरी है। हम लोग सोच सकते हैं मैं एक मनुष्य हूँ, मैं भारतीय हूँ, कोई सोच सकता है मैं चाइनीज़ हूँ, मैं रशियन हूँ, मैं अमेरिकन हूँ, लेकिन ये सब उपाधियाँ तो इस शरीर की हैं। ये शरीर हमेशा नहीं रहता। हम लोग आज देख रहे हैं, आज हम इस शरीर में हैं, लेकिन कुछ साल पहले जैसा शरीर अब है वैसा नहीं था। ये शरीर एक बच्चे के रूप में था, लेकिन वो शरीर अब कहाँ चला गया ये हम नहीं बता सकते। अभी जो शरीर है, कुछ साल बाद ये शरीर भी बदल जाएगा, बुढ़ापा आ जाएगा। तो जो शरीर आज हमारे पास है वो बाद में नहीं रहेगा। और फिर बुढ़ापे के बाद शरीर की क्या अवस्था होती है ये हम सभी जानते हैं, उसे बोलते हैं मृत्यु। उस समय ये शरीर जड़ हो जाता है। अभी हम बात कर रहे हैं, सुन रहे हैं, बहुत सारी वस्तुओं का अनुभव कर रहे हैं, बहुत सारी इच्छाएं कर रहे हैं इस शरीर को सुखी करने के लिए, इस शरीर को आनंद प्रदान करने के लिए हम सब प्रयास कर रहे हैं, सब तरह की योजनाएं बना रहे हैं और सभी प्रकार के संबंध हम बनाते हैं दूसरों से, ताकि हम इस शरीर को हम सुख दे सकें, मन को आनंद दे सकें। लेकिन एक दिन ये शरीर जड़ हो जाता है। तो इस बारे में हमें विचार करना चाहिए कि वास्तव में हम हैं कौन। अगर हम ये शरीर हैं तो मृत्यु के बाद हमारा क्या स्थिति होती है, यह विचार हमें करना चाहिए। तो हमें इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए सही दिशा में जाना चाहिए। तो इस शरीर की अवस्थाओं के बारे में अगर हम सोचें तो हम देख सकते हैं कि शरीर परिवर्तन हो रहा है। और भगवान भगवत गीता में बता रहे हैं कि देहिनो अस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्तिर धीरस तत्र न मुह्यति। अर्थात ये शरीर बचपन, जवानी, बुढ़ापा इन अवस्थाओं में परिवर्तित होता है और फिर मृत्यु को प्राप्त होकर अन्य शरीर धारण कर लेता है।
तो ये परिवर्तन इस संसार में चल रहा है। लेकिन वास्तव में हम कौन हैं? अगर हम विचार करें तो हम देख सकते हैं कि हम कभी भी मरना नहीं चाहते हैं। हम हमेशा खुश रहना चाहते हैं। हम कभी भी दुखी नहीं होना चाहते हैं। हम कभी भी बीमार नहीं होना चाहते हैं। हम कभी भी बूढ़े नहीं होना चाहते हैं। लेकिन फिर भी ये परिस्थितियाँ हमारे ऊपर आती ही हैं, मगर हमारी इच्छा ये नहीं है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि हम ये शरीर नहीं है। तो अगर हम ये शरीर नहीं है तो हम क्या हैं? तो भगवान बता रहे हैं भगवत गीता में कि हम ये शरीर नहीं है, हम आत्मा हैं। हम आत्मा की उपस्थिति को बहुत सरलता से समझ सकते हैं। जब मृत्यु हो जाती है तो ये वही शरीर है, वो जड़ हो जाता है, लेकिन अभी हम सुन पा रहे हैं, समझ पा, पा रहे हैं, अनुभव कर पा रहे हैं। ये केवल इस शरीर में आत्मा की उपस्थिति के कारण है। और आत्मा की उपस्थिति को कैसे अनुभव कर सकते हैं? चेतना के माध्यम से। सुनना, बोलना, अनुभव करना, इच्छा करना, ये सब चेतना का लक्षण है। और चे, चेतना हमेशा आनंद प्राप्त करना चाहती है। तो ये आनंद हम क्यों प्राप्त करना चाहते हैं? क्योंकि वास्तव में हमारा स्वरूप वही है। आत्मा होने के नाते हम भगवान के नित्य अंश हैं। भगवान बोल रहे हैं, देहिनो अस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्ति धीरस्तत्र नाम मुह्यति। और भगवान बता रहे हैं कि ममई वंशो जीवलोके जीवभूत सनातना। भगवान बोल रहे हैं कि सभी जीव मेरे नित्य अंश हैं। हम सभी भगवान कृष्ण के नित्य अंश हैं और जो गुण भगवान में है वही गुण हमारे अंदर भी सीमित मात्रा में उपलब्ध हैं। लेकिन भगवान से अपने संबंध को भूल के हम लोग स्वयं को केवल ये शरीर मानते हुए इस शरीर को ही सुख देने का प्रयास करने के कारण हम कष्ट प्राप्त करते हैं, दुखी होते हैं। लेकिन अगर हम ये जान जाएं कि हम भगवान के नित्य अंश हैं और हमारा कर्तव्य है उनसे अपने संबंध को पुनर्जागृत करना, तो हम वास्तव में सुख प्राप्त कर सकते हैं। तो हम आत्मा होने के नाते भगवान के आनंद के लिए बने हैं, तो हमें भगवान के सुख के लिए प्रयास करना चाहिए ताकि हम भी सुखी हो सकें। धन्यवाद। Hare Krishna.